Hello and welcome to fun learning. हम एथलेटिक्स के अंदर ट्रैक इवेंट के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसमें हम रेसेस के बारे में पढ़ रहे हैं। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे hurdle race के बारे में और steeplechase race के बारे में। आप मुझसे सोशल मीडिया पर भी इन आईडीज़ के द्वारा जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम पर आपको मेरी सारी वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी और इन सब का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अब सबसे पहले हम पढ़ेंगे hurdle race के बारे में। अब hurdle race में क्या होता है, इसमें ट्रैक के ऊपर हर्डल्स लगाए होते हैं, इस तरह से बाधाएं लगाई होती हैं और एथलीट को क्या करना होता है, इन बाधाओं को पार करते हुए कंप्लीट करनी होती है पूरी रेस को। और hurdle race की दूरी कितनी होती है, ये मेंस और वीमेंस के लिए अलग से होती है। देखिए मैन के लिए होती है 110 मीटर की hurdle race और 400 मीटर की hurdle race, और वीमेंस के लिए होती है 100 और 400 मीटर की hurdle race. अब hurdle race में हमें पता है कुछ हर्डल्स लगाई जाएंगी। कितनी हर्डल लगाई जाती हैं, मेंस और वीमेन दोनों के लिए ही 10 हर्डल लगाई जाती हैं। और इस तरह से देखिए, आप इस इमेज में भी देख सकते हैं, सभी लेन में इस तरह से हर्डल लगाए जाएंगे। और इन हर्डल की विड्थ कितनी होती है, इनकी विड्थ होती है 1.20 मीटर, 1.22 मीटर की लेन होती है और विड्थ इसकी कितनी होती है 1.20 मीटर। और हर्डल का वेट कितना होता है, इसका वेट होना चाहिए not less than 10 KG, 10 KG से कम ये नहीं होना चाहिए हर्डल। और इसके अलावा इसका जो बेस है ये वाला, या इसके पैर बोल सकते हैं हर्डल के, उनकी लेंथ कितनी होनी चाहिए, मैक्सिमम लेंथ इसकी 70 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और इसकी जो हाइट होती है वो कितनी होती है, वो डिफरेंट होती है डिफरेंट इवेंट के अंदर। जैसे मेंस के लिए अलग रहेगी, वीमेंस के लिए अलग रहेगी, और 110 मीटर में मेंस के लिए अलग रहेगी, 400 मीटर में अलग रहेगी, वीमेंस के लिए भी इस तरह से 100 और 400 मीटर में अलग अलग रहेगी। इसको हम आगे देखते हैं यहाँ पर। अब सबसे पहले हम मेंस के लिए देखते हैं। 110 मीटर की hurdle race में हर्डल की हाइट मेंस के लिए 1.067 मीटर होगी। और पहली हर्डल कितनी दूरी पर लगाई जाएगी, स्टार्टिंग लाइन से 13.72 मीटर की डिस्टेंस पे लगाई जाएगी फर्स्ट हर्डल, ठीक है। और उसके बाद जो हर्डल का डिस्टेंस कितना होगा, 9.14 मीटर। जैसा कि मान लीजिए ये स्टार्टिंग लाइन है और जो स्टार्टिंग लाइन से पहली हर्डल लगाई जाएगी वो लगेगी 13.72 मीटर के डिस्टेंस पर, और उसके बाद जो हर्डल का डिस्टेंस रहेगा वो कितना होगा, 9.14 मीटर, ठीक है। इसके बाद सारे 9.14 मीटर के डिस्टेंस पे लगेंगे। और जो लास्ट हर्डल होगी, ठीक है, लास्ट हर्डल का फिनिशिंग लाइन तक का कितना डिस्टेंस होगा, वो होगा 14.02 मीटर, ठीक है। लास्ट हर्डल से फिनिशिंग लाइन तक कितना डिस्टेंस होगा, होगा 14.02 मीटर। इसी तरह से 400 मीटर में हर्डल की हाइट कितनी रहेगी, 0.914 मीटर।
और इसका जो फर्स्ट हर्डल का डिस्टेंस होगा 45 मीटर और हर्डल के बीच का डिस्टेंस 35 मीटर रहेगा और जो फिनिशिंग लाइन से लास्ट हर्डल का डिस्टेंस 40 मीटर। और वीमेंस के लिए 100 मीटर रेस के लिए हर्डल की हाइट रहेगी 0.84 मीटर और स्टार्टिंग लाइन से लेकर जो पहली हर्डल तक का डिस्टेंस 13 मीटर का और हर्डल्स के बीच में बाकी की हर्डल के बीच का डिस्टेंस रहेगा 8.50 मीटर का और लास्ट हर्डल से फिनिशिंग लाइन का डिस्टेंस रहेगा 10.50 मीटर। और इस तरह से 400 मीटर में भी हर्डल की हाइट वीमेंस के लिए 0.762 मीटर और और फर्स्ट हर्डल तक का डिस्टेंस स्टार्टिंग लाइन से 45 मीटर, हर्डल के बीच का डिस्टेंस 35 मीटर और फिनिशिंग लाइन से इसका डिस्टेंस 40 मीटर रहेगा वीमेंस के लिए। यानी कि अगर देखिए सिंपल सा इसको यहाँ पर हम समझते हैं 110 मीटर हर्डल की बात अगर हम करें तो यहाँ पर इसका स्टार्ट होता है और इसको मार्क करना मैंने पहले ही बता दिया है जब हम ट्रैक मार्क करना बता रहे थे, और अगर उसको आपने नहीं देखा तो इसका लिंक मैं आपको आई बटन पे भी दे दूंगी और चैनल पे भी आपको वीडियो मिल जाएगी। तो ये वाली है 110 मीटर की स्टार्टिंग लाइन और यहाँ से सभी खिलाड़ी इसके पीछे खड़े हो जाएंगे स्टार्ट लेने के लिए और क्राउच स्टार्ट यहाँ पर होगा और सभी खिलाड़ी जो है वो अपनी ही लेन में रेस को पूरा करेंगे, ठीक है। अपनी ही लेन में खिलाड़ियों को दौड़ना होगा और सभी लेन में यहाँ हर्डल लगाए जाएंगे कि कितने हर्डल होंगे हमने अभी पढ़ा कि 10 हर्डल लगाए जाएंगे। इस तरह से भी लेन में ये हर्डल लगाए जाएंगे, ठीक है। इस तरह से सारे सभी लेन में हर्डल लगाए जाएंगे। खिलाड़ी जो है वो यहाँ से अपनी ही लेन में दौड़ते हुए आएंगे और उनको इन हर्डल्स को पार करते हुए, ठीक है, जाना है और रेस को कंप्लीट करना है। फिर उसके बाद हम इसके कुछ बेसिक से रूल हम यहाँ पर पढ़ लेते हैं कि जो रनर्स होते हैं उनको सारे हर्डल्स को सफलतापूर्वक पार करना, क्लियर करना यहाँ पर ज़रूरी रहता है। और जो रनर्स होते हैं वो अगर जानबूझकर यहाँ हर्डल्स को गिराते हैं, ठीक है, अगर वो जानबूझकर ऐसा करते हैं तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। और रनर का अगर एक्सीडेंटली कोई पाँव लग जाता है हर्डल पे और हर्डल के ऊपर से वो निकल जाते हैं, हर्डल को ठोकर लग जाती है तो वो डिस्क्वालीफाई नहीं होंगे। और रनर का पाँव यहाँ से आगे की तरफ को नीचे से नहीं निकलना चाहिए जिस समय पर अपना जंप को क्लियर कर रहा हो। अगर अगर कोई रनर ऐसा करता है उसका डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। और रनर को पूरी रेस अपनी ही लेन में दौड़नी होगी और दूसरी लेन में अगर वो चला जाता है तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है steeplechase race. Steeplechase के अंदर बेसिकली 3000 मीटर की रेस होती है और 2000 मीटर की रेस होती है।
अब स्टीपल चेज के अंदर क्या होता है, वाटर जंप होते हैं और कुछ हर्डल्स होती हैं या बैरियर्स उनको बोल सकते हैं, वो लगाई जाती है और सभी खिलाड़ियों को सारी बैरियर्स और वाटर जंप पार करते हुए रेस को कंप्लीट करना होता है। अब 3000 मीटर के रेस के अंदर 28 हर्डल्स या बैरियर्स को पार करना होता है और 7 वाटर जंप होते हैं। और 2000 मीटर की रेस के अंदर 18 हर्डल्स होती हैं और 5 वाटर जंप होते हैं। और इन हर्डल्स का वेट कितना होता है, 80 टू 100 केजी। हर्डल्स की हाइट कितनी होती है, मेंस के लिए 36 इंचेस, सेंटीमीटर में देखें तो 91.4 सेंटीमीटर और वीमेन के लिए हर्डल की हाइट कितनी होती है, 30 इंचेस और सेंटीमीटर में 76.2 सेंटीमीटर। फिर अब देखिए स्टीपल चेज के अंदर जो वाटर पिट होती है, वाटर जंप होते हैं, वो ट्रैक के अंदर मार्क किए जाते हैं या तो ट्रैक के बाहर मार्क किए जाते हैं। अब, अब ऐसे ट्रैक कितने का होता था, 400 मीटर का स्टैंडर्ड ट्रैक होता है, लेकिन अगर वाटर पिट ट्रैक के बाहर मार्क की जाती है तो ट्रैक यहाँ पर बढ़ जाता है, 410 मीटर पूरा ट्रैक हो जाता है स्टीपल चेज के लिए। और अगर अंदर मार्क की जाती है तो 390 मीटर का हो जाता है ट्रैक। ठीक है, और इसी आधार पर हमने हर्डल कितनी दूरी पर लगानी है, ये चीज़ें हमने मार्क की थी। मैं पहले भी बोला था, बार बार बोल रही हूँ कि पहले आप ट्रैक को मार्क कैसे करें, इस वीडियो को जाके देखें, तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएगी। ठीक है, इस तरह से इसमें टोटल 5 बाधाएं होती है। जो चौथा हर्डल होता है वो वाटर जंप के पास लगाया जाता है, यानी कि जो चौथा, चौथी बाधा होगी वो वाटर जंप ही होगी। ठीक है, इस तरह से 4 इसमें हर्डल मान लीजिए और पांचवा इसमें वाटर जंप होता है। तो इसमें देखिए जो पहली हर्डल लगाई जाएगी वो लगाई जाएगी यहाँ पर 10 मीटर आगे, फिनिशिंग लाइन से 10 मीटर आगे पहली हर्डल लगाई जाएगी। और उसके आगे जो इसका डिस्टेंस होगा कि दूसरी हर्डल और दूसरी से तीसरी, तीसरी से चौथी और चौथी से पांचवी हर्डल तक का जो डिस्टेंस होगा बाकी वो कितना रहेगा, 78 मीटर। ये 78 मीटर तब रहेगा अगर वाटर पिट अंदर की तरफ को मार्क की गई हो। अगर बाहर की तरफ को मार्क की गई हो तब यहाँ पर हर्डल्स के बीच का डिस्टेंस कितना रहेगा, 82 मीटर का। और पांचवी हर्डल से लेकर फिनिशिंग लाइन तक का डिस्टेंस कितना होगा, अगर पिट अंदर की तरफ को मार्क की हो तो ये रहेगा 68 मीटर का, और अगर बाहर की तरफ को मार्क की हो तो ये 72 मीटर का रहेगा। ठीक है, इसमें देखिए खिलाड़ी कुछ इस तरह से दौड़ेंगे। यहाँ पर है 3000 मीटर का स्टार्ट, तो यहाँ से खिलाड़ी दौड़ते हुए जाएंगे। पहला जो आधा राउंड है इसमें इन्हें कोई भी बाधा नहीं मिलेगी, तो यहाँ पर उनको पहला हर्डल मिलेगा, इसको इसे पार करना है। फिर यहाँ पर दूसरा, फिर इस तरह से तीसरा और फिर चौथा यहाँ पर वाटर पिट है।
और इस तरह से पांचवा हर्डल पार करना है और इस तरीके से ही पूरे सात राउंड कंप्लीट करने हैं इनको। तो तीन हज़ार मीटर की steeplechase race कंप्लीट हो जाएगी और दो हज़ार मीटर का भी इस तरह से यहाँ से स्टार्ट है। यहाँ से इनको ये पूरी पांच बाधाएं पार करते हुए जाना है। जैसा कि हमने देखा कि तीन हज़ार मीटर में इसमें अट्ठाईस बार इनको हर्डल को पार करना है और सात वाटर जंप। दो हज़ार मीटर में अठारह हर्डल पार करनी है और पाँच इसमें वाटर जंप पार करने हैं। स्टीपल चेज में अगर आप हर्डल को टच भी करते हैं तब भी फॉल नहीं होता है। इसमें बस आपको किसी भी तरह से हर्डल को पार करना है। आप हर्डल के ऊपर पांव रख के भी हर्डल को पार कर सकते हैं, हाथ का सहारा लेकर भी हर्डल को पार कर सकते हैं। वाटर जंप की गहराई कितनी होती है, ये सेवेंटी सेंटीमीटर डीप होता है। और ये वाटर पिट कितना लंबा होता है या इसका लैंडिंग एरिया कितना होता है, ये होता है ट्वेल्व फीट या मीटर में देखें तो थ्री पॉइंट सिक्स सिक्स मीटर लंबा ये होता है। तो ये था वीडियो। इस वीडियो में हमने इन दो रेसों के बारे में अच्छे से कर लिया है। अगली वीडियो में हम क्रॉस कंट्री और रिले के बारे में पढ़ेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सारी नई वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे।